मुझे खुशी है कि बस्ती में हमारे संसत के साथी बाई हरी द्विवेदी जीए की मेहनत से इतने विशाल खेल महाकुम का आयोजन हो रहा है। भारत के खेलों में परंपरागत पारंगत स्थानिय खिलाडियों को ये खेल महाकुम नई उडान का आउसर देंगे। मुझे बताया गया है कि भारत के करीब करीब 200-602 ने अपने यहां इसी तरह MP खेल्सपरधा आयोजित की हैं जिसमें हजारों युवावने हिस्सा लिया है। मैं भी एक सांसद हूँ, काश्री का सांसद हूँ, तो मेरे काश्री के सांसद ये ख्षेत्र मैं भी ऐसे खेल्सपरधाओं का सिलसिला चल पड़ा है। इसी तरह के खेल्महाकुम अनेक स्थानों पर कराकर, MP खेल्सपरधा कराकर, सभी सांसद नई पड़ी का भविश्य गणने का काम कर रहे हैं। सांसद खेल महाकुम में अच्छा प्रदर्शन करने वाले युवाँ खिलाडियों को स्पॉर्ट ऑफ इंडिया के ट्रेनिंग सेंटर्स में आगे की ट्रेनिंग के लिए भी चुना जा रहा है। इससे देश की युवाँ शक्ति को बहुत लाब होगा। इस महाकुम में ही चालीस हजार से ज्यादा युवाँ हिस्सा ले रहे हैं। और मुझे बताया गया कि पिछले साल की तुलना में ये तीन गुना जादा है। मैं आप सभी को मेरे सभी वाद दोस्तों को इन खेलों के लिए देर सारी शुबकावनाय देता हूँ। अभी मुझे खोखो देखने का आउसर मिला। हमारी बेटियां जिस चत्तुराई के साथ और टीम के साथ पूरी तरह टीम स्पिरिट से खेल रही थी। वाकई बड़ा आनंद आ रहा था देख करके खेल को। मैं जानता नहीं हूँ मेरी ताली आपको सुनाई दे रही थे यह नहीं दे रही थी। लेकिन एक बड़िया खेल खेलने के लिए और मुझे भी खोखो के खेल का आनंद प्राप्त करने का आफसर देने के लिए मैं इन सभी बेटियों के बढ़ाई देता हूँ, उनका अभिनदन करता हूँ साथियों, सांसत खेल महाकुम के एक और विशेश बात है, इसमें बड़ी संख्या में हमारी बेटियां हिस्सा ले रही है और मुझे भी स्वास है, बस्ती, पुर्वांचल, यूपी और देश की बेटियां, ऐसे ही राष्ट्रिय, अंतराष्ट्रिय, प्रतियुगीताओं में अपना दमखन दिखाती रहेगी अभी कुछ दिन पहले ही हमने देखा है कि विमेन अंडर नाइंटीन, टी ट्विंटी वर्ल कम पैं, हमारे देश की कप्तान, शेफाली वर्मा ने कितना शांदार प्रदसन किया बेटी शेफाली ने लगातार पांच गेदों में, पांच चोके मारे, और फिर ओवर की आखरी गैंद पर छक्का मार कर एकी ओवर में 26 रंज बना दिये ऐसे ही कितना सारा टेलेंट भारत के कौने कौने में है, स्पोर्ट्स टेलेंट को तलासने में, तराशने में, इस तरह के साउसद खेल महाकुम की बड़ी भूमिका है साथियों, एक वक्त था, जब स्पोर्ट्स की गिंती, एक्स्ट्रा क्यूरिकुलर एक्टिविटी में के दोर पर हुआ करती थी, यानि इसे पढ़ाई से अलग केवल टाइम पास का जरिया समझा जाता था, बच्चों को भी यही बताया और यही सिखाया, इससे पीधी दर पीधी एक मानसिक्ता समाज के अंदर गर कर गई कि स्पोर्ट्स उतना जरूरी नहीं है, वो जीवन और भविष्ण का हिस्सा नहीं है, इस मानसिक्ता से देश का बहुत बड़ा नुक्षान हुआ, कितने ही सामर्थवान हुआ, कितनी ही प्रतिभाए मैदान से दुर रह गई, कि बीते आठ नौ वर्षों में, देश ने इस पुरानी सोच को पीछे छोड़ कर, स्पोर्ट्स के लिए एक बहतर वातावर्ण बनाने का काम किया है, इसलिए अब जहांदा बच्चे और हमारे नौजवान स्पोर्ट्स को केरियर के विकल्प के तौर पर देखने लगे हैं, फिट्नेस से लेकर हेल्थ तक, टिम बॉंडिंग से लेकर तनाव मुक्ति के साधन तक, प्रोफेशनल सक्सेस से लेकर परसनल इंप्रूमेंट तक, स्पोर्ट्स के अलग-अलग फाइदे लोगों को नजर आने लगे हैं, और खुशी की बात यह हैं, कि माता-पिता भी अब स्पोर्ट्स को गंबीरता से ले रहे हैं, यह बढ़लाव हमारे समाज के लिए भी अच्छा है, स्पोर्ट्स के लिए भी अच्छा है, स्पोर्ट्स को अब एक सामाजिक प्रतिष्ठा मिलने लगी है और सात्यों लोगों की सोच में आये इस परिवर्तन का सीधा लाब खेल के खेत्र में देश की उपलब्दियों पर दिख रहा है अदर लगातार कि नईने रिकॉर्ड बना रहा है कि हमने अलेंपिक में अब तक का सर्वस्ति प्रदर्शन किया से प्याइ सखरावलिम्पिक में भी अब तक का बेस्ट प्रदर्शन किया कि अगे है बहलेओह ठीलों के टुर्णामेंट्स में भारत का प्रदर्शन अब चर्चा का विशे बन रहा है और साथियों मेरे नवजवान साथियों ये तो अभी शुरुवात है अभी हमें और लंबी यात्रा करनी है हमें नए लक्षों को हासिल करना है हमें कई नए रिकॉर्ड बनाने हैं साथियों स्पोर्ट्स एक स्कील है और एक सभाव भी है स्पोर्ट्स एक टैलेंट है और ये एक संकल्प भी है खेल के विकास में ट्रेनिंग का अपना महत्व है और साथि ये भी आवश्यक है कि खेल की प्रतियुगिताएं स्पोर्ट्स टूर्णामेंट्स लगातार चलते रहने चाहिए इससे खेलाडियों को अपने ट्रेनिंग को लगातार टेस्ट करने का मोका मिलता है अलग-अलग शेत्रों में अलग-अलग स्थर पर होने वाली खेल प्रतियुगिताएं खेलाडियों की बहुत मदद करती है इससे खेलाडियों को अपने सामर्थ के बारे में तो पता चलता ही है वो अपनी खुद की टेकनिक भी डिवलप कर पाता है खेलाडियों की कोचेश को भी पता चलता है कि उसके शिश्य में जिसको उसने सिखाया है अभी कौन सी कमिया रह गई है कहां सुधार की जरूत है कहां सामने वाला खेलाडियों पर भारी पड़ रहा है इसलिए ही साउसत महाकुम से लेकर राष्ट्य खेलों तक खेलाडियों को जादा से जादा मोके दिये जा रहे है इसलिए ही आज देश में जादा से जादा यूथ गेम्स हो रहे हैं यूनिवर्सिटी गेम्स हो रहे हैं विंटर गेम्स हो रहे हैं इन गेम्स में हर साल हजारों खिलाडी हिस्सा ले रहे हैं खेलों इंडिया भ्यान के तहट हमारी सरकार खिलाडियों को आर्थिक मदद भी दे रही है इस समय देश में पचीस सो से ज़्यादा एटलेट्स ऐसे हैं जिनों खेलों इडिया भ्यान के तहट हर मैने पच्चास हजार रुपिय से ज़्यादा दिये जा रहे हैं ऑलिम्पिक में जाने वाले खिलाडियों को हमारी सरकार की टार्गेट ऑलिम्पिक पोडियम स्कीम टॉप से बहुत मदद मिल रही है इस स्कीम के तहट भी हर महिने करीब करीब 500 खिलाडियों को आर्थिक मदद दी जा रही है अंतर राष्टिय स्तर के कुछ खिलाडियों की जरुवत को देखते हुए सरकार ने उन्हें धाई करोड रुपिय से लेकर साथ करोड रुपिय तक की मदद की है साथियों आज का नया भारत स्पोर्ट सेक्टर के सामने मौजूद हर चनोति के समाधान का भी प्रयास कर रहा है हमारे खिलाडियों के पास परियाप्त संसादन हो ट्रेनिंग हो टेकनिकल नौलेज हो इंटरनेशनल एक्स्पोजर हो उनके चैन में पारदर्शिता हो इन सभी पर जोर दिया जा रहा है आज बस्ति और ऐसे ही दूसरे जिलों में केलों से जुड़े इंफ्रास्रक्तर तयार किये जा रहे हैं स्टेडियम बनाए जा रहे हैं कोचेज की व्यवस्ता की जा रही हैं देज भर में एक हजार से ज़्यादा खेलो इंडिया डिस्ट्रिक सेंटर्स भी बनाए जा रहे हैं मुझे खुशी है कि इसमें से 750 से ज़्यादा सेंटर्स बनकर तैयार भी हो चुके कि देज भर के सभी प्लेफिल्स की जियो टैगिंग भी की जा रही है ताकि खिलाडियों को ट्रेनिंग मिलने में परिशानी ना हूँ सरकार ने नौर्थ इसके युवाओं के लिए मनिपूर में स्पोर्ट उनिवर्सिटी का निर्मान किया है और यूपी के मिरट में भी स्पोर्ट उनिवर्सिटी का भी निर्मान किया जा रहा है और मुझे बताया गया है कि यूपी में अनेकों नए स्टेडियम तयार हो चुके हैं खेलों को बढ़ावा देने के लिए यूपी के अनेक जीलों में स्पॉर्ट होस्टेल भी चलाए जा रहे हैं राष्ट्रियस्तर की सुविधाएं अब स्थानियस्तर पर पहुंचाने का भी प्रयास है क्यानि आपके पास मेरे नवजवान साथियों आपके पास अपार अवसर है अब आपको जीत का जंडा लहराना है देश का नाम रोशन करना है साथियों हर खिलाड़ी जानता है कि उसके लिए फिट रहना कितना जरूरी है और उसमें फिट इंडिया मुमेंट की अपनी भूमी का रही है फिटनेस पर ध्यान देने के लिए आप सभी एक और काम जुरूर करें अपने जीवन में योग को शामिल करें योग से आपका शरीर भी स्वस्त रहेगा और आपका मन भी जागरत रहेगा इसका लाप आपको आपके खेल में भी मिलेगा इसी तरह हर खिलाडी के लिए पॉस्ट्री भोजन भी उतना ही जरूरी होता है इसमें हमारे जो मिलेट्स हैं हमारा मोटा अनाज जो कहते हैं मोटे अनाज की बात जो करते हैं आम तोर पर हमारी यहां गावों में हर घर में खाया जाता है यह मिलेट्स की भोजन में बहुत बड़ी भूमिका हो सकती है आपको पता है कि भारत के कहने पर साल 2023 को इंटरनेशनल ये रॉप मिलेट्स गोशित किया गया है अपने डाइट चार्ट में आप मिलेट्स को शामिल करेंगे तो ये भी आपको बहतर स्वास्थ में मदद करेगा साथियों मुझे भरोसा है हमारे सभी युवा खेलों से बहुत कुछ मैदान में भी सिखेंगे जीवन में भी सिखेंगे और आपकी यूर्जा खेल के मैदान से विस्तार होती होती देश की उर्जा बन जाएगी मैं हरीज जी को बहुत बढ़ाई देता हूँ बड़े लगन से इस काम के पीछे वो लगे रहते हैं इस कार के में लिए पिछली पार्लामेंट में आकर कि मेरे से निमंत्रन दे गए थे तो उनका ये जो बस्ती के जवानों के लिए नवजवानों के लिए दिन रात काम करने का उनका स्वभाव है कि वो खेल के मैदान में भी दिखाई दे रहा है कि मैं आप सब को भूत शुब कामनाई देता हूं कि बहुत-बहुत धन्यवाद प्रदानमंत्री नरेंद्र मोधी का संदेश बस्ती में सांसत केल खेल महाकुम्ब का आयोजन उस पर बोले विडियो कॉन्फरेंसिंग के जरिए खिलाडियों और उपस्तित तर्शुकों को किया संबोधित इस महाकुम्ब में कई आउट्डोर और इंडोर खेल शामिल है और कहा कि बेटियां देश के लिए खेल के मैदान में और ज्यादा कर रही है